पिता की मौजूदगी सूरज की तरह होती है सूरज गरम जरूर होता है लेकिन ना हो तो अंधेरा चाह जाता है नमस्कार मैं हूँ कामल श्रीमाली आप सभी का बहुत बहुत स्वागत आपके अपने चैनल में और मासिक रासिफल जुलाई 2022 के विशेश एपिसोड में ये एपिसोड कुम्ब रासी के लिए है और ये रासिफल आपकी रासी नाम रासी अताद मूल साइन पर आदा रहीते है हर मासिक रासिफल के विशेश एपिसोड में बहुत सारे सक्टर्स पर विशेशन करते है और इस बार भी सबसे पहले आपकी इंकम और इन्वेस्मेंट पर आपके परिवारिक सुख पर सिक्सा और संतान सुख पर आपके स्वास्ति और शत्रों के बारे में दांपत्सुक ग्रसुक और साथ इसाथ उन लोगों के बारे में भी जिनकी कोई गहरी फ्रेंट्सिप चल लगी है और फिर विसे इस रूप से आपका जॉब, प्रफिशन, केरियर या बिजनस के बारे में और अंत में मैं आपको बतलाओंगा इस रासिपल के वो उपाय जिससे रासिपल को आप अपने लिए अनुकूल बना सकते हैं, लाब दायक बना सकते हैं तो आईए, अब आरम करें, आप कुम्ब रासी के लिए मासिक रासिपल जुलाई 2022 22 और सबसे पहले मैं आपको बतला रहा हूँ आपकी इंकम और इंवेस्मेंट के बारे इंकम गेन प्रॉफिट एप्रेशिशन एचिमेंट प्रॉग्रेस ये सब कुछ रासी से 11 ताउस से देखे जाते हैं यह लाब दायक है और ऐसे में दिमाख से जो लोग काम करेंगे बुद्धिबल का इस्तिमाल जादा करेंगे प्लानिंग का इस्तिमाल जादा करेंगे उन लोगों को जादा Gain होगा जादा Success मिलेंगी या वो तेजी से development देखेंगे तो ये चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी कि आपको इस माह में बहुत अच्छे डंक से planning करनी है और planning करने के बाद है उसको follow भी करना है ताकि आपको maximum फाइदा मिल पाए इस समयकाल का क्योंकि ये समयकाल आपको gain देने के लिए ready है जब बारिस आती है जितना बड़ा बरतन का मुह होता है वो पूरा भर जाता है और जो बरतन उल्टा रह जाता है उसमें कुछ भी नहीं भर पाता है ये चीज़ याद रखने की है समझने की है तो ऐसी इस्तिति में जुलाई 2022 में आप में से जो लोग IT सेक्टर में, information and technology में, software में, application based में, MNC में, import-export से समझने काम करने वाले या शिग्रेट शराप तंबाको से समझने जो लोग भी काम करता है चाहिए manufacturing करते हैं, distribution करते हैं या दुकान दारी करते हैं, supply करते हैं उन लोगों के लिए समय काल फिर भी सही है, लेकिन यहां पर सिग्रेट शराप तंबाको को मैं, सब बिजनेस के हिसाब से बोल रहा हूँ कोई भी ऐसी इलिगल टर्म्स के बारे में नहीं बोल रहा हूँ यह आप धियान रखेगा या सावदानी रखेगा ठीक, इसके अलबा आप मैंसे जो भी लोग गोल्ड का काम करते हैं, लाइजनिंग का काम करते हैं, अनाच का काम करते हैं, उनके लिए स्थितियां सुखद है मारकेटिंग का, इंस्यूरेंस का, ट्रेडिंग का, एजनसी बिजनस करने वालों का भी यहाँ पर बहुत भी अच्छे स्थितिय है, लाबदाएक स्थितिय है, आपका वल्यूम, या आपका टार्गेट एच्छी होने की स्थितियां आएगी, और बहुत तेजी से काम सकता तो ऐसी स्थिति में बहुत अच्छे डंग से सोच उचार करके कल्कुलेशन के साथ में काम दान्दा करेंगे या काली वेशाय करेंगे उसमें गेन होने की पूरी-पूरी संभावना है तेरा जुलाई 2022 के बाद में जब शुक्र रासी से फिप तौसमा जाएंगे तब फेशन इन कॉस्मेटिक, रेडिमेंट गार्मेंट, इवेंट इन एंटर्टेन्मेंट, मीडिया, इलेक्ट्रोनिक्स, जैमस इंज्वेलरी, आर्टिफिस इंज्वेलरी, एंटिक, हैंडिक्र भी ब्रेस्पती है, तो ऐसी इस्तिति में, आप लोग जो भी इन्वेस्मेंट करना चाते हैं, फिजिकली वो गोल्ड पर इन्वेस्मेंट कर सकते हैं, और जो लोग स्टॉक रखना चाते हैं, वो पिली डालों का है, केसर का है, अलदी का स्टॉक रख सकते हैं, जो कमोडि के बिबच्श करना है तब कशल्थि वाले कंपनिया होते हैं उसमें भी इनवस्मेंट किया जा सकता है तो ऐसी स्थितिमें इन्वेस्मेंट में भी या पिर आपको कमोडिटी में भी हर हाल में आपको गेन होगा क्योंकि रासी से सेकंड आउस में ब्रास्पति को बहुत ज़्यादा सुब मना जाता है और यहां तो ब्रास्पति सुअरासी के हैं आईए अब बात करें आपके पारिवारिक सुखी रासी से फोर्ट आउस से इसका विचार किया जाता है शुक्र इस बाव में स्थिति और आपकी रासी कुली में तो शुक्र में ग्रह है जिसको की प्लेनिट बोला जाता है यह केंजर और एक त्रिकोन इन दोनों बाव का स्वामी स्वेम जब केंजर में है और पंच माँ पर उसमें से एक जो मालवी महायोग है उसका निर्मान कर रहा है तो यह इस्तितियात बहुत शांदार है आपके घर परिवार में लगजरिय सुख सुविदाओं का आगमन होगा आप अपने घर परिवार के लिए पैसा खर्च करेंगे या हो सकता है अपने छोटे बाईबनों के लिए या पिर घर परिवार में जो और सदे से उनके लिए वीकल खरीच सकते हैं कोई कोई आप जो जुलाई 2022 से पहले-पहले होने का योग है और हो सकता है कि बहुत समय से जो लोग सोच रहे थे को इनको फ्लैट खरीदने की या को इनको बंगलो खरीदने की सिफ्ट होने की वो इस्तियां भी आ सकती है कि वो जो आप ढूंड रहे थे वो सौधा फटाफट में ही हो जाए, वो चीज आपको नजर आई, और आपको लगा ये बहतरीन है, और उस property पर दूसरे भी लोग fight कर रहे थे, या try कर रहे थे, और आपको आनन फानन में वो सौधा करना पड़ सकता है, और वो बहुत ही जादा शांदार होगा, एक प्रकास में वो यहाँ पर देखने को मिलेगी, सनी की सड़साती है, उसके बावजूद भी ऐसा बोल रहा हूं, क्योंकि इस्तितियां हमेशा नहीं आएगी, यह temporary face है, उस face का फल आपको मिलेगा, आईए, अब बात करें आपकी सिक्सा के बारे में, और संतान सुक के बारे में, रा कॉमर्स से समद्धी स्टेडी कर रहे हैं, उनके लिए सिविल सर्विसे से समद्धी कोई स्टेडी कर रहे हैं, या और जो लोग जॉब पर हैं और अपने आपको अब्रेट करने के लिए स्टेडी कर रहे हैं, या effort कर रहे हैं, मैनत कर रहे हैं, उनको यहाँ पर बहुत सफलता दाएग है, आपको इस समयकाल का फाइदा अपने आपको इंप्रूब करने के लिए जरूर करना चाहिए, तो ऐसी इस्तिति में जो भी स्टुडेंट्स commerce subject लेकर के, mathematics subject लेकर के study कर रहे हैं, उनके लिए स्टितियां बहुत बैटर है, civil services की जो लोग तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए स्टितियां बहुत बैटर है, और 13 जुलाई के बाद में, जो लोग fashion से समदित को studies कर रहे हैं, या वो लोग जो animation से समदित, software से समदित, या फिर वो लोग TV और जो flame line से समदित, कोई भी sector में अपने आपको upgrade करना चाता है, कोई डिप्लोमा ले रहे हैं, चाहे acting सीख रहे हैं, और चाहे वो लोग जो photography सीख रहे हैं, editing table से समदित को software सीख रहे हैं, कोई भी situation हो सकती है, या software से समदित, जो IT सेक्टर में ही आता है, उससे समदित करने वाल लोगों को भी बहुत ज़्यादा safety मिलेगी, बहुत ज़्यादा support मिलेगा, या आपको नए-ने options मिलेंगे, जिससे आप अपने आपको और ज़्यादा better डंग से develop कर सकता है, progress वाली स्थिए है, तो यहाँ पर आपको grasping, knowledge, concentration, confidence भरपूर मिलेगा, आईए, अब बात करें, संतान सुकी, संतान सुक के लिए यही गरे स्थिए हैं, सब कुछ यही काम आएगा, तो ऐसी स्थिए में संतान के साथ में भी विचार भी मस होगा, उनके साथ में और अच्छा करने के लिए, या उनकी life में और improvement के लिए, और उसका result या उसका परिणाम बहुत अच्छा निकलेगा, संतान के साथ में बातचीज ज्यादा होगी, और हो सकता है, वो बातचीज से जो old, जो time के या पुराने गिले सिखवे थे, वो भी धोल जाएं, ऐसे भी के चकर में पैसा खर्च कर सकते हैं, समय खराब कर सकती है, लेकिन जो संतान studies कर चुकी है, जो संतान already को job में या अपना business कर रही है, और उनकी अपनी age है, तो फिर उनको खुला चोड़ना पड़ेगा, उनको अपनी life में, अपनी style से, जो कुछ करना है वो करने दीजे, ले इसे six ताउस से रोग बाव से इसका विचार किया जाता है, इस बाव का दीपती चनमा है, और इस बाव पर मंगल की नीच की दस्ती है, और ब्रस पती की उच्च की दस्ती है, तो ऐसी इस्तिति में ब्रस पती जिस बाव पर भी दस्ती पात करता है, वहां के सुप्र बाव को उजागर करता है तो रोग का सुब बाव क्या है रोगों से निवरतिरी रोगों से राहत मंगल नेगेटिव बाव पतस्ती है तो मंगल क्या करेगा तो उन चीजों को बढ़ावा देगा ऐसी इस्तिति में आपको एक प्रकासे खुद के साथ में ही फाइट करनी पड़ेग और ऐसी इस्तिति में allergic infection ज्यादा परिशान करेंगे जो लोग high blood pressure के मरीज हैं heart के percent है उन लोगों को ज्यादा सावदानी रखने पड़ेगी ज्यादा care करने पड़ेगी अपनी और साथ ही साथ वो लोग जो allergy infection के मरीज हैं जो asthmatic है उनको समस्यां ज्यादा आ सकते cold and cup, throat infection, सर्दीकांसी जुकाम के साथ में आप छाती से सम्मधित हैं जो infection lung से सम्मधित प्रॉलम हो सकते, stomach intestine से सम्मधित, back pain, shoulder pain ये आपको परिशान कर सकते हैं, सर्दी जनित रोग आपको इस समय काल में ज्यादा परिशान करेंगे और यहों भी जो जुलाई का समय रहता है, हमारे व्यरत में ही hero बनने की कोशिज नहीं करनी है, वाब व्यवाद में लड़ाई जगड़े में, मार पेट में आपका नुकसान ज़्यादा हो सकता है, legal problem भी आपको होगी, मानलो दूसरों ने problem आपके साथ में किये, फिर भी आपके उपर ही आक्षेब लगा जाएंगे, ये भी ध्यान रखिएगा, और second चीज है कि आपको तेज गती से बचने की आवशकता रहेगी, जो लोग rest driving के शौकीन है, बहुत expert हूं है तो उन लोगों को, कभी-कभी expert लोग भी problem में आ जाते हैं, वो इस्तिति आपकी आ सकती है, इसलिए आपको इस समय काल में, मानसून में और बारिस के सीजन में, बहुत safe side में, बहुत safe होकर कि driving करनी है, और third चीज आपको पानी से बचना है, जो भी जो पानी में ना आने के शौकीन है, जो ही बारिस आ जाती है, तो आपको इनको जड़ने में, या नदी में, नेर में, stand करने चले जाते हैं, या water activities, sports activity में चले साथ उन लोगों की भी, जिनकी कोई गहरी friendship चल रही है, सबसे पहले हम बात करेंगे दामपत सुकी, सब्तम बाव से इसका विचार किया जाता है, इस बाव का अधिपती सूरी है, जो की एक केंजर का अधिपती होकर कि थिरिकोण में है, राजियों की इस्तिति में है, लेक की इस्तिति ज्यादा आएगी, व्यत की टीका टिपणी, ठीक है, छोड़ छोटी बातों पर नुक्ता चेनी निकालना या कमी निकालना वो इस्तिति आने लगेगी, और सबसे बड़ी चीज है कि छोड़ छोटी बातों में गलत फहमिया होगी, आप कुछ और बोल रहे थे उन्होंने कुछ और समझा, किसी और संदर में समझा, और ऐसी इस्तिति का फाइदा दूसरे लोग उठा सकते हैं, घर परिवार के लोग, जो फ्रेक्शन डालना चाते हैं, वो लोग इस समयकाल का, इस सिच्वेशन का फाइदा उठा सकते हैं, ऐसी इस्तिति में बातचीत को रोकना नहीं है बाचित होगी बाचित में बहस बाजी भी हो सकती है लेकिन आपस में दोनों समझदार हैं तो क्या होगा जो दूसरे लोग आपको लड़ाना चाहते हैं तो आप उनको दिखावे के लिए लड़िये लेकिन अपने आप में एक ही रहिए आपको ध्यान है कि आपको किसको क्या शोग करना है और अल्टिमेटली आपको कौन लोग सही डंग से जीवन नहीं चलाने देना चाहते हैं या कौन लोग है जो आपको सुख में नहीं देखना चाहते हैं इन इस्तियों को भी अथाद आप कितने पानी में ये भी पता चल जाएगा कौन-कौन ज्यादा हो सकती है और उससे फिर ग्रस सुख ग्रस दुख में बदल सकता है negativity इस्तियां आ सकती है और ये इस्तियां temporary है हमेशा ऐसे इस्तिय नहीं थी और हमेशा ऐसे इस्तिय नहीं रहेगी लेकिन जब जुलाई की बात कर रहे हैं तो तो इस situation है 12 जुलाई को शनी अपनी रासी से वापस बैख चले जाएंगे मकर रासी में चले जाएंगे शनी की जो ज़स्तिय है 77 रासी पर वो अड़ जाएगी तो आपको कुछ पसंट तो रहत मिलेगी लेकिन राहू की जो ज़स्तिय है वो तो 30 अक्टूबर 2023 तक 99 रहेगी तो आपकी लाइफ में कोईन कोई आग लगाने का काम करते ही रहेंगे और आपको उस आग को बुजाने के लिए हमेशा पानी की बाल्टी या जग लेकर के चलना पड़ेगा एक्जम्बल के रूप में मैंने ऐसा बोलाई तो ध्यान रखेंगे ट्रैक्टिकल हो जाएंगे आपस में दोनों समझदार रहेंगे तो कोई भी आपको लड़ा नहीं पाएगा ये ध्यान रखेगा और ये आपकी परिक्सा की गड़ी है कि आप कितना सफल हो जाते हैं जो मैंने आपको समझाया है आईए अब बात करें उन लोगों की जिनकी कोई गयरी फ्रेंडिशिप चल रही है प्रेम तसंगों में रिलेस्टिप में उसके लिए रासी से फिप्ताउस सेवंताउस और शुक्र विराज माने तो यहां पर इस्तितियां आपके लिए फिर भी कुछ पसेंट बैटर बनी हैं आपको ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि यहां पर सेवंताउस की जो स्थितियां है वो सूरी विराज माने उस बावकादीपती सूरी है उस बावपरी शनी और राव की दस्ति है इसलिए मैंने दंपत्थुक में इतनी ज्यादा बात बोली है सेम चीज आपको अपने रिलेसंसिप में अपनी फ्रेंड्सिप में भी ध्यान रखना चाहिए कि आप दोनों को लड़ाने के लिए को तीसरा फ्रेंड बीच में आ सकता है प्रॉलम क्रीट कर सकता है चान बुझ करके दोनों को लड़ा सकता है मिस अनरस्टेंड कर सकता है मिस गाइड कर सकता है ऐस समय चल रहा है, इस समय काल को जितना टाल सकते हैं, उतना टाल ये 16 जुड़ाई के बाद में इस्तितियां आपके पक्स में होगी तब आपकी बाद चीज ज्यादा अच्छे डंग से होगी या 16 जुड़ाई के बाद जब भी आप मिलेंगे तो हो सकता है, सारे गिले सिक्वे आपके दूर हो जाएं और वापस आप फ्रेंड बन जाएं, उससे पहले डिसकस करेंगे उससे पहले जान बुझ करके सफाई मांगेंगे तो हो सकता है, जो फ्रेंड्सिप है वो भी तूड़ जाएं तो ऐसी इस्तिति में थोड़ा सा पेसेंस रखते हुए आप इस समयकाल को पार करेंगे, तो बाकी सारी इस्तितियां वापस ठीक होने वाली है फ्रेंड्सिप वापस कंटीनू होने वाली है आईए, अब बात करें, आपके जॉब, प्रपेशन, केरियर या बिजनस के बारे में रासी से टैन ताउस से इसका विचार किया जाता है और इस बाव का अधिपती मंगल है जो कि रासी से थड़ा उसमें, परक्रम बाव में मंगल को बहुत सुब माना जाता है याँ पर मंगल को कारक बोल सकते है रासी से टैन ताउस पर ब्रेस पते की, मंगल की और शनी की दस्ती है जो सनी की दस्ती है, 12 जुलाए के बाद में वो दस्ती नहीं रहेगी क्योंकि जो शनी है, वापस बैक हो जाएंगे, मकर रासी में चले जाएंगे तो रासी से दसम बाव पर जो जस्ती है वो शनी की जस्ती नहीं रहेगी तो ऐसी स्तिती में यहाँ पर बहुत जोस खरोस के साथ में आपका काम काज होगा बहुत तेजी से कामकाज होगा और बहुत लोग यहां पर इस्तितियों का फाइदा उठाते वे आपसे आगे निकलने के लिए ट्राइ भी करेंगे इसलिए आपको सबसे पहले पहल करनी पड़ेगी जो जिता वही सिकंदर या first come first out वाल इस्तिति है वो यहां पर आपको देखने को मिलेगी इसलिए सबसे पहले पहल आप कीजिएगा आराम से सोते रहने की जगे यहां पर जितना जल्दी जागेंगे जितना जल्दी काम करेंगे, जितना ज़्यादा काम करेंगे, उतना आपको बेहतरी मिलेगी, उतना आपको प्रोग्रेस मिलेगी आगे बढ़ने के लिए. क्योंकि ब्रेस्पती की सुब्ध जस्ती, रासी से टेंट ताउस पर आपके प्रोफेशन बाव पर है, तो मंगल भी आपको एनरजी बराबर दे रहे हैं, ऐसी इस्तिति में, आप मैंसे जो भी लोग इन्फराइस्ट्रेक्चर से समधे काम काज करते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा बलवान इस्तिति है, नए कॉंट्रेक्ट मिल सकते हैं, जो काम अल्रेडी चल रहा है, वो बहुत तेजी से कंप्लीट हो सकता है, और उसकी पेमिंट आपको मिल सकती है, और आपके परफामेंस देख करके, आपको कुछ और असाइन्मेंट मिल सकते हैं, कुछ लिए इस्तितियां बहुत शांदार है, फाइनेंस, फाइनेशल ब्रॉकरेज या गिर्वी का काम काज करने वाले राजनिती से सम्मंदित लोग, या एजुक्रिशन सेक्टर में काम काज करने वाले, बेकरी और कन्फेशनरी का काम काज करने वाले, उन लोगों के लिए इस manufacturing जो agency business commission in brokerage, logistic, service providing sectors इसमें काम करने हैं लोग चाहे आप job करते हैं चाहे business करते हैं या प्रोपेशनल हैं आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा सुख सुविधा के साथ में भरपूर मौके मिलेंगे अपने आपको develop करने के अपने आप में improve करने के काम काज करने जो लोग job कर रहे हैं उनके लिए इस्तियां बहुत अच्छी है और इस्पेशलि जो लोग जोखीम का काम कर रहे हैं उनके लिए शांदार gain के मौके मिलेंगे name और fame मिलेगा जो लोग professional से हैं especially financial professional से हैं उनके लिए loan की जरूरत है, उनको loan मिल सकता है और financial need अगर आपको है तो कहीं से भी आपको support भी मिल सकता है तो चाहे आप business करें, चाहे job करें चाहे job ढूंड रहें, तो भी ये समय काल आपके लिए बैटर है तो हर हालब में आपके काम काज के लिए profession के लिए ये मा markable है, milestone की तरह है आपको याद रहेगा, कि मैंने इतना अच्छा काम इस माह में किया था आईए, अब बात करें, जुलाई 22 के मासिक रासिफल के उपायों के बारे में सबसे पहले, आपको शनी के दान उपाय करने के सबसे ज़्यादा है, क्योंकि शनी के साड़ साधी आपको 24 जनवरी 2020 को स्टार हो चुकी थी, और 23 फरवरी 2018 तक ये चलती ही रहेगी, तो ऐसी इस्तिति में शनी के उपायों में नित्य सनी स्टोतर का पाट और या पे शनी मंत्र का जाप करें, ये आपकी रूटीन में बिठा लें, कि आपको 10-15 मिंट जो पूजा पाट है उसमें देने ही देने, ताकि इस 10-15 मिंट का जो आपको फाइदा है वो गंटों की बचत के रूप में देखने को मिलेगा, माली जाप पूजा पाट नहीं करते हैं इनर स्ट्रेंट आपकी विक्सित नहीं है तो आप क्या करेंगे, स्ट्रेस में काम करेंगे, और बहुत बार ऐसा होगा कि कोई काम आपको दूबारा करना पड़ेगा क्योंकि मिस्टेक हो गई, तो ऐसे स्टिति में 10-15 मिंटे सब पूजा पाट में गुजारिए, आपका कंसेप्ट, आपकी स्ट्रेंट, आपकी इनर स्ट्रेंट, आपका सिक्सेंट, इंट्रूशन पावर ये, सब कुछ डवलप होगा, और क्या पूजा पाट में आप चाते हो को डायेट बगवान तो उपर से आकर के चेक फाट करके देंगे नहीं, आपको हाथ पकड़के तो आपको अटाएंगे नहीं कि ये काम गलत कर रहे हो आपकी स्ट्रेंट इतनी अच्छी हो जाती है कि क्या खराब है और क्या अच्छा है ये आपको आस पास कोई भी पिपल का पेड़् य वट्रॉक्स का पोदा लगाईए, पिपल का पेड़् वत्रॉक्स का पोदा आपको चोबीस से घंटे dagen देता हो सबसे ज्यादा आपको Ajn जो मिलती है इन ही पेड़ों से मिलती है इसलिए गाउं में देख लिजे, हर चौपाल पर आपको ये पेड़ लगे वे दिखाई देंगे, और या पर जहां पर पेड़ लगे वे हैं, वहाँ जा करके पानी सीचिए, हर सनिवार को काले रंगी वस्तों का दान दीजे, किसी भी जुरुत मन्द विक्ति को, आने वाले लक्षमी कवच और जो दूसरी स्थितियां, उन सभी के लिए, दस महावध्य कवच उपयोगी रहेगा, ऐसी स्थितियां सामर्तिवान दोनों कवच एक साथ में बना सकते हैं, अन्य था, आप दोनों अलग लग कवच बना करके पहन सकते हैं, जब इच्छा हो तब कवच लेकिन ये समयकाल है विश्य सुर्प से कवच का निर्मान करने का, इसलिए स्किन पर जो नंबर दिये हैं, उस पर संपर कर सकते हैं, यदि कुछी बिरकार की जिग्यासा है या डाउट है, रतनों में स्ट्रेंथ होती है, पावर होती है, इसलिए राजा महाराजा से लगा करके आज के देनवान व्यक्ति तक रतन दारन करते हैं, ऐसी इस्तिती में आप अपनी राशी का भाग्यवरदी रतन लोकेट जिसमें तीनों त्रिकोनों की स्ट्रेंथ आपको मिलती है, जीवन का सुख, कैरिर का सुख और भाग्य का सुख, ऐसी इस्तिती में हीरा पन्ना और निलम ये जो रतन या उपरतन एक साथ में जब आप पहन लेंगे इसको ही भाग्यवरदी रतन लोकेट कहा जाता है हम लोग जो भाग्यवरदी रतन लोकेट का निर्मान करते हैं उसमें भी साई इंतर भी जोड़ देते हैं ताकि वो और ज्यादा पाउरफुल बन जाए इसके अलावा आप मैंसे जो लोग लक्समी योगों को धन योगों को बल देना चाते हैं उसका फाइदा उठाना चाते हैं वो अपनी रासी का लक्समी योग रतन लोकेट धारन कर सकते हैं इसमें चार रतन होते हैं वो कौन कौन से होते हैं या रतन कैसे मिल सकते हैं उपरतन में क्या होगा इसकी जानकारी आप स्क्रीन पर जो नंबर देवे हैं उस पर संपर करके कर सकते हैं लेकिन संपर्ख करने के लिए समय का ध्यान रखिए कि इंडेनिस्टेंट समय में सुबह 10 बजे से साम को 6 बजे तक फॉन करेंगे तो आपको रेस्पॉंड करने के लिए कोईन को टीम मेंबर मिलेगा। बविश्य में जांकना हूँ, कोई बहुत बड़ा डिस्जन लेना हूँ, तब अपनी जनकुल्डी का डिस्कॉर्शन या विस्टलेशन अनिवारी हो जाता है, जरूरी हो जाता है, ऐसी इस्तिति में फेस्टू फेस मिल सकते हैं, या फिर घर बैठे ठेलिफॉनिक से भी समस कर सकते हैं, मैं कामना करता हूँ, कि आप स्वस्ट रहें, प्रसंद रहें, उस्वरक्षित रहें, अपना और अपने परिवार का, घर के छोड़ चोड़े बच्चों का, और घर के बुजुर्गों का, विसे इस खैल रखें, आप सभी को मेरे नमस्कार, बहुत-बहुत श अब हैन आप सिレ रहें, झा 스पचक झास, विसे इस हो nestद है ऑने गहें, विसे एफ रहें, उस्वरक्ष टें हैं, और श्कष्ण, तो कम ऐस स्वर रहें, उसा आपस्वर्य समGU चोड़े।